जैसा कि आप सबको पता है, त्योहारों का सीज़न स्टार्ट हो गया है और बहुत ही जल्द हम सब बहनों का पसंदीदा त्यौहार रक्षाबंधन आने वाला है। तो इस रक्षाबंधन कुछ नया ट्राई करते हैं, कुछ मीठा ट्राई करते हैं जो सबको पसंद आए।
हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Jyoti ki veg rasoi में आपका स्वागत है। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।
इस रेसिपी को आप किसी भी त्यौहार में या फिर व्रत में कभी भी ट्राई कर सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो आइए फिर आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने दो लीटर दूध को गर्म होने के लिए चढ़ाया है गैस पर। ये देखिए, इस दो लीटर दूध को तब तक गर्म होने देंगे जब तक ये डेढ़ लीटर ना हो जाए। अब यहाँ पर मैंने एक पाव पनीर लिया है, जिसे हम अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे, मतलब घीस लेंगे। अगर आप चाहें तो हाथों से भी मैश कर लीजिए। बीच बीच में दूध को इस तरीके से चलाते रहेंगे, ये देखिए, ताकि दूध हमारा नीचे चिपके ना और चारों तरफ से बर्तन से भी इसे अच्छे से चम्मच से मिलाते रहेंगे। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा दूध पहले निकाल लेती हूँ, दो बड़े चम्मच के करीब, जिसमें मैं केसर की लरियों को भिगो कर रखने वाली हूँ। तो ये देखिए, इतना ही दूध मैंने एक कटोरी में निकाल लिया है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए। अब इसमें कुछ केसर की लरियों को डाल देंगे थोड़ा सा, ये देखिए इतना ही। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए भिगो कर इसमें रहने देंगे। हमारी केसर अच्छे से फूल जाएगी, इससे कलर भी बहुत ही अच्छा आएगा। अगर आपके पास केसर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप उसे स्किप कर सकते हैं, ऐसे भी आप खीर बना सकते हैं। तो ये देखिए, इसे अच्छे से मिलाते रहेंगे इस तरीके से, चारों तरफ से चम्मच से मिला लीजिए। तो सचमुच ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान होता है। तो यहाँ पर देखिए, हमने इस तरीके से पनीर को कद्दूकस कर लिया है, घिस लिया है। आप चाहें तो हाथों से भी, जैसा कि मैंने कहा, बिल्कुल अच्छे से मैश कर सकते हैं। अब इसे हम दूध में डाल देते हैं। ये देखिए इस तरीके से। सचमुच ये रेसिपी बिल्कुल यूनिक है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पनीर का रेसिपी तो आपने बहुत ही बनाया होगा और खाया होगा, पर ये रेसिपी आपने कभी नहीं बनाई होगी। एक बार बनाएंगे तो बार-बार आपका मन इसे बनाने के लिए करने वाला है। तो पनीर डालकर इसे अच्छे से मिक्स करते रहेंगे, बीच-बीच में चलाते रहेंगे। तो अब यहाँ पर जो केसर को हमने भिगो कर रखा था, यहाँ पर मैंने इसे पंद्रह मिनट के लिए भिगो कर रखा था, इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देखिए, अब इसे हम खीर में डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से अच्छे से मिक्स करते रहिए। बीच बीच में इसे अच्छे से चलाते रहेंगे। देखेंगे आप धीरे धीरे हमारी खीर गाढ़ी होती रहेगी। और एक बात बता दूं मैं आपको, ये पूरा खीर आपको कम आंच पे बनाना है, गैस का आंच बिल्कुल भी तेज़ नहीं करेंगे। अब इसमें एक छोटा चम्मच इलायची का पाउडर डाल देते हैं। मैंने यहाँ पर सात से आठ इलायची को अच्छे से कूट कर पाउडर तैयार कर लिया है। इसे भी डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये देखिए धीरे धीरे खीर हमारी बहुत ही अच्छी गाढ़ी हो गई है और बहुत ही बढ़िया खीर हमारी दिख रही है। आपको बीच बीच में बस इसे चलाते रहना है। यहाँ पर पूरा खीर बनाने में मुझे एक घंटा लगा है तो इसीलिए ध्यान रखेंगे कि बिल्कुल कम आंच पर ही हमें पूरा खीर बनाना है, हड़बड़ी में नहीं करेंगे। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया हमारा खीर दिख रहा है। तो इसमें अब हम मैं डालूँगी दो बड़े चम्मच नारियल का पाउडर, नारियल का बुरादा। ये देखिए, अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, इसे भी आप स्किप कर सकते हैं। बहुत ही कम चीज़ों से ये खीर आप तैयार कर सकते हैं, यकीन मानिए सचमुच बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर मैंने एक पाव पनीर, दो लीटर दूध का यूज़ किया था। तो यहाँ पर इतने चीज़ों में आप आराम से सात से आठ लोगों के लिए ये पनीर का खीर बना सकते हैं। तो ये देखिए बीच बीच में मैं अच्छे से खीर को चलाती रह रही हूँ। अब इसमें हम डाल देंगे चीनी। तो चीनी यहाँ पर मैंने एक छोटी कटोरी यूज़ किया है। आपको जितना मीठा पसंद है आप उस हिसाब से थोड़ा सा कम या अधिक कर लीजिए। अब इसे हम चीनी डालकर भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए खीर हमारी बिल्कुल अच्छे से गाढ़ी होनी स्टार्ट हो गई है। बीच बीच में इसी तरीके से चलाएंगे ताकि खीर हमारी नीचे चिपके ना। इसलिए बात मैं बार बार आपको ध्यान दिला रही हूँ कि ये नहीं कि एक घंटे के लिए खीर हमें बनाना है तो उसे बैठा के छोड़ दिया। इस तरीके से बीच बीच में हर पाँच से छः मिनट में इसे चलाते रहेंगे। तो ये देखिए खीर अब बिल्कुल रेडी दिख रही है, बिल्कुल अच्छे से तैयार दिख रही है। बिल्कुल पनीर और दूध अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। तो अगर आप चाहें तो इस टाइम में इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, पर मैं सिर्फ ऊपर से गार्निश करने के लिए डालूंगी। और इसमें ध्यान रखेंगे कि इसमें किशमिश नहीं डालेंगे, नहीं तो हमारी खीर फट जाएगी। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे, खीर हमारी तैयार है। तो यहाँ पर मैं गैस को कर दूँगी बंद। चलिए अब खीर को सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि खीर को थोड़ा सा ठंडा करके ही खाएंगे तो ये ज़्यादा टेस्टी लगेगा। वैसे आपकी मर्ज़ी, आपको गर्म या ठंडा जैसा भी पसंद हो। तो यहाँ पर देखिए मैंने कटोरी में खीर को सर्व कर लिया है। अब इसमें ऊपर से मैं बारीक कटा हुआ बादाम और कुछ केसर की लरियाँ डालूँगी। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो आप उसे बारीक कट करके डाल लीजिएगा। इस टाइम पे भी अगर आप चाहें तो आप किशमिश डाल सकते हैं, क्योंकि अब हमारी खीर फटेगी नहीं, बस पकते टाइम नहीं डालेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। मैंने यहाँ पर ऊपर से बादाम और कुछ केसर का यूज़ किया है। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया दिख रही है हमारी खीर। आप इसे किसी भी व्रत में बनाइए या फिर फेस्टिवल में, सचमुच ये सबको बहुत ही पसंद आता है। तो आज की हमारी बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी कंप्लीट होती है। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे। तो फिर मिलते हैं ऐसे ही टेस्टी वीडियो में, तब तक के लिए thank you.